दोस्तों नमस्कार। आप जो ये तस्वीर अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये इस चीज़ को दर्शा रहा है कि वंदे भारत एक्सप्रेस जो है अभी तक में कहाँ-कहाँ मोदी जी के द्वारा दी गई है। तो पहले तो मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ कि इस वीडियो का उद्देश्य किसी भी तरीके से किसी भी राजनीतिक पार्टी या राजनीतिक से रिलेटेड नहीं है, बस ये दर्शाने के लिए है एक जनरल इन्फॉर्मेशन। तो पहले आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि जम्मू कश्मीर को मिल गया, सबसे पहला वंदे भारत दिल्ली वाराणसी चला था, पता ही होगा। दूसरा वंदे भारत आपको जम्मू कश्मीर को दिया गया, फिर उसके बाद हिमाचल प्रदेश वगैरह को मिला, और उसके बाद फिर वंदे भारत का दौर चलना शुरू हो गया। और फिर कई कई राज्यों में दो दो वंदे भारत चल रही है, लेकिन कई राज्यों में एक भी वंदे भारत नहीं है। उसी को आज हम लोग देखेंगे। जैसे कि आप ये देख पा रहे होंगे कि गुजरात को भी मिल गया, महाराष्ट्र में दो वंदे भारत है। गुजरात में गांधीनगर मुंबई है एक, महाराष्ट्र में शिरडी मुंबई है और मुंबई सोलापुर है। महाराष्ट्र में तीन वंदे भारत है, नागपुर बिलासपुर भी महाराष्ट्र को मिला है, मध्य प्रदेश को मिला है। आप ये देख पा रहे होंगे भोपाल दिल्ली वंदे भारत। राजस्थान को मिला है दिल्ली कैंट अजमेर। हिमाचल प्रदेश को मैंने बताया है कि दिल्ली अम्बादौरा मिला है। यूपी को दिल्ली वाराणसी सबसे पहले मिला। हावड़ा को भी, हावड़ा नई जलपाईगुड़ी जो वंदे भारत एक्सप्रेस है ये भी बंगाल को मिला। और ये तो ऐसा वंदे भारत है कि पूरे बंगाल को ही मिला है केवल। दूसरा चीज़ है, आप ये देखिए कि कोयम्बटूर चेन्नई ये तमिलनाडु को मिल गया। फिर उसी तरीके से चेन्नई मैसूर ये कर्नाटक को मिल गया। उसके बाद आप ये देखिए कि विशाखापट्टनम सिकंदराबाद ये भी आंध्र प्रदेश तेलंगाना दोनों को मिल गया। और फिर सिकंदराबाद तिरुपति ये भी आंध्र प्रदेश तेलंगाना दोनों को मिल गया। और अभी क्या है एक अपडेट की आ, केरल को भी मिलने वाला है। अभी कुछ दिन में 25 तारीख को उसका उद्घाटन होगा, मोदी जी करेंगे। तिरुवनंतपुरम से शायद कसरगढ़ की कर कहीं करके है, तो केरल को भी मिल गया।
तो आप ये देख पा रहे होंगे कि इसमें से ये पूरा रीजन आपको भरा भरा दिख रहा है, मतलब हर स्टेट लगभग कवर हो ही गया है। कौन सा स्टेट कवर नहीं है? तो केवल ये जो लाइन आपको दिख रहा है ना, ये लाइन, यही लाइन का स्टेट कवर नहीं है। और सबसे बड़ी बात जानते हैं क्या है? सबसे बड़ी बात ये है कि यही तीनों स्टेट पुअर स्टेट के कैटेगरीज में आते हैं। मतलब वैसे स्टेट जो कि मतलब कि जिनकी जीडीपी कम है, जहाँ पे लोग उतना ज़्यादा अर्निंग जहाँ पे लोगों की नहीं है। वैसे तो बंगाल भी पुअर स्टेट के कैटेगरी में आ गया है और बहुत जल्द ये पुअरेस्ट स्टेट की कैटेगरी बन जाएगा, क्योंकि बंगाल जो प्रोस्पेरस जब था तो वो अंग्रेज़ों के कारण था, और जब अंग्रेज़ों से हाथ बंगालियों पावर की जो कमान थी वो बंगालियों के हाथ में आई, तो आपको पता है कि उतने अच्छे तरीके से ये लोग संभाल नहीं पाए बंगाल को। चाहे कभी कम्युनिज़्म रहा हो, चाहे कभी कुछ रहा हो, कभी कुछ रहा हो, राजनीतिक उठापटक के चक्कर में बंगाल का बेड़ा गर्क हो गया। और बंगाल, ये बात खुद बंगाली कहते हैं, कई बंगाली हैं जो ये बात खुद कहते हैं कि बंगाल अब वर्स्ट स्टेट की कैटेगरी में बनने के लिए जा रहा है, क्योंकि बंगाल के पास अब वैसा कुछ भी नहीं है। बंगाल को जो भी मिला था वो अंग्रेज़ों के कारण मिला था। तो हम लोग ऐसे रीजन की बात नहीं करेंगे। हमारा केवल ये कहना है कि आप ये देखिए कि केवल ये रीजन आपको दिख रहा होगा खाली खाली, बिहार, झारखंड, उड़ीसा और पूरा नॉर्थ ईस्ट। तो सबसे बड़ी बात जो है कि अगर आप वाकई तौर पे देखें तो यही दो दो क्षेत्र हैं जिनको नेगलेक्ट किया जाता है। नेगलेक्ट किया जाता है मतलब सरकार के द्वारा, चाहे राज्य सरकार के द्वारा। नॉर्थ ईस्ट और जो आपका ये स्टेट है बिहार, झारखंड और उड़ीसा। लेह लद्दाख है तो लेह लद्दाख को इसलिए नहीं मिला है क्योंकि ये एक पहाड़ी वाला क्षेत्र है और यहाँ पे रेलवे लाइंस अभी अच्छे तरीके से बनी नहीं है, अंडर कंस्ट्रक्शन है। उत्तराखंड को भी इसी कारण से नहीं मिला है क्योंकि ये भी पहाड़ी स्टेट है और फिर ये बहुत ज़्यादा शॉर्टेस्ट दूरी पड़ जाएगा, दिल्ली से ही देंगे या कहीं से देंगे, तो इसी कारण से उत्तराखंड को नहीं मिला है। उत्तराखंड में आगे जो लाइन का कंस्ट्रक्शन चल रहा है, मतलब जहाँ पे ये समझ लीजिए कि उत्तराखंड और लेह लद्दाख में इसलिए नहीं मिला है क्योंकि यहाँ पे रेलवे लाइंस ज़्यादा बिछी भी नहीं है।
एक देहरादून तक हैं भी तो देहरादून से दिल्ली कोई ख़ास ज़्यादा दूर नहीं है। देहरादून से दिल्ली की कनेक्टिविटी भी काफ़ी शताब्दी और ट्रेनों जैसे वगैरह से कनेक्टेड है। वही आप ये देखिए कि उसके जस्ट अपोजिट बिहार में यूपी के बाद सबसे ज़्यादा रेलवे लाइंस बिछी हुई हैं पूरे देश में। झारखंड में भी रेलवे लाइंस अच्छी खासी बिछी हुई हैं, उड़ीसा में भी रेलवे लाइंस अच्छी खासी बिछी हुई हैं। लेकिन ये तीनों स्टेट पुअर स्टेट के कैटेगरीज में आते हैं और कहीं ना कहीं इसी पुअर स्टेट्स का जो टैग इनके ऊपर लगा है, इसी कारण से इनके साथ भेदभाव कहीं ना कहीं होता होगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ। दूसरी बात ये भी है कि ये तीनों स्टेट्स जो है वो नॉन बीजेपी स्टेट्स हैं। वैसे तो नॉन बीजेपी और भी है, राजस्थान भी है, बंगाल भी है, लेकिन राजस्थान और बंगाल को मिला है। तो दूसरे में आप ये देखिए, नॉर्थ ईस्ट को नहीं मिला है। तो नॉर्थ ईस्ट को नहीं मिलने का जो कारण है वो ये है कि यहाँ पे जो रेलवे मैक्सिमम परमिसिबल स्पीड है रेलवे के द्वारा वो बहुत कम है, लगभग सौ किलोमीटर प्रति घंटा है, क्योंकि वहाँ का जो लैंड का जो स्ट्रक्चर है, जो जैसा मेन लैंड इंडिया की जो मिट्टी जिस तरीके से होल्ड कर पाती है ज़्यादा स्पीड को, वो इधर की मिट्टी उतना नहीं कर पाती। प्लस दूसरी बात है पहाड़ी क्षेत्र भी है, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा स्पीड नहीं है, इसलिए वंदे भारत अभी तक नहीं मिला है। इसका मतलब ये नहीं कि आगे नहीं मिलेगा, मिलेगा ज़रूर, लेकिन अभी तक नहीं मिला है, इसका ये भी एक बड़ा कारण है। तो कहीं ना कहीं ये सभी अनडिजर्विंग हैं जिन्हें नहीं मिला, जैसे नॉर्थ ईस्ट है, उत्तराखंड है और लेह लद्दाख है। और एक तो ये आपको गोवा दिख रहा होगा, लेकिन इसका तो कोई बात ही नहीं है, गोवा से कोई मतलब ही नहीं है। दूसरी बात यह है कि आखिर बिहार, झारखंड, उड़ीसा को क्यों नहीं मिला? तो बिहार, झारखंड, उड़ीसा को नहीं मिला है, यही सोचने वाले विषय है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट को नहीं मिलने का कारण मैंने बताया कि नॉर्थ ईस्ट को क्यों नहीं मिला है। दूसरी बात यह है कि कुछ लोग कहेंगे कि बिहार में भी तो बरसोई जंक्शन है जो कि बिहार में पड़ता है, वहाँ पे वंदे भारत रुकती है। भाई साहब, रुकने की बात नहीं है कि कहाँ रुक रही है कहाँ नहीं रुक रही है। बरसोई में जो रेलवे स्टेशन है वहाँ पर केवल और केवल कटिहार ज़िले और बरसोई के आसपास के लोग ही उसमें ट्रैवल कर सकते हैं। अगर कोई बंदा पटना का हो, दरभंगा का हो, या फिर बेतिया का हो, भभुआ का हो, भागलपुर का हो, वो कैसे वंदे भारत का मज़ा ले सकता है? वंदे भारत को वो कैसे पकड़ सकता है? वहीं आप ये देखिए कि फिर आप कुछ लोग कहेंगे ये तो फिर हर स्टेट में है। बिल्कुल है। भोपाल में भी अगर रीवा का बंदा हो, सीधी का बंदा हो, सिंगरौली का बंदा हो, ये भोपाल <laughs> जाएगा थोड़ी ट्रेन पकड़ने के लिए। लेकिन फिर भी ये देखा जाता है कि एक स्टेट के पास अपनी वंदे भारत है कि नहीं है, ये चीज़ देखा जाता है। और दूसरी चीज़ ये भी देखी जाती है कि जो भी स्पीड वाली ट्रेनें होती हैं उसको लॉन्ग डिस्टेंस के लिए दिया जाता है ताकि वो लंबी दूरी को कम समय में तय कर पाए। छोटी दूर जो डिस्टेंस ऑलरेडी शॉर्ट है उसको और ज़्यादा शॉर्ट डिस्टेंस में कवर करने का कोई मतलब तो बनता नहीं है। जो दो घंटे में तय हो रहा था वो डेढ़ घंटे में तय होगा और एक रेक फालतू खर्च हो जाएगा पूरा। भले ही आप उस एक रेक को दूसरे रूट पर भी चला लीजिए, लेकिन उसका कोई मतलब तो नहीं रह जाएगा ना फिर। फिर तो आप यही कर दीजिए कि उसको एक अलग ना बोल करके जो लॉन्ग डिस्टेंस वाली जो रूट है जिस पे ट्रेन चल रही है और जो शॉर्ट डिस्टेंस पे आप उसको एक अलग ट्रेन बनाकर चला रहे हैं, वो दोनों को मर्ज कर दीजिए, क्योंकि कोई मतलब तो रहा नहीं फिर। तो वही ये देखिए कि कुछ कुछ स्टेट्स हैं जिनके पास तीन तीन वंदे भारत, जैसे महाराष्ट्र के पास तीन तीन वंदे भारत है, <clears throat> अपना तमिलनाडु के पास दो दो वंदे भारत है, और कहीं ना कहीं आपका हर स्टेट के पास है। जैसे यूपी में एक ही वंदे भारत है, लेकिन ये पूरे ईस्टर्न यूपी से दिल्ली तक को कनेक्ट करती है। सबसे लंबी वंदे भारत भी कहीं ना कहीं से कहा जा सकता है। तो बिहार, झारखंड, उड़ीसा को एक भी वंदे भारत ना मिलना, झारखंड को ना मिलना, उड़ीसा को ना मिलना, इस चीज़ का कारण क्या हो सकता है, ये आप हम लोग को बताइए। दूसरा ये है कि कुछ लोग ये कहेंगे कि वंदे भारत एक्सप्रेस की जो आ, आ, मतलब कि ये एक एलिट क्लास लोगों के लिए मानी जाती है वंदे भारत, और बिहार, झारखंड, उड़ीसा तीनों पुअर स्टेट हैं, तो यहाँ पे इसमें ज़्यादा लोग ट्रैवल करेंगे नहीं, टिकट ज़्यादा बिक्री होगी नहीं, तो ट्रेन लॉस में जाएगी। ये एक कारण हो सकता है लोग कहें। तो ये तर्क नहीं, ये कुतर्क है। हम बताते हैं क्यों। इसलिए ये वही बात हो गई कि जो बच्चा पढ़ने में कमज़ोर है उसे टीचर पढ़ाए ही ना, ये सोचकर कि ये तो पढ़ने में कमज़ोर है, इसे पढ़ा के क्या मिलेगा, ये बच्चा तो पढ़ने में कमज़ोर है, इसे पढ़ा के क्या मिलेगा। जो बच्चा एवरेज है या फिर जो बच्चा तेज़ है उसे पढ़ाओ ताकि हमारा नाम हो, वो उस चीज़ को होल्ड कर पाए। कमज़ोर बच्चा है इसे क्यों पढ़ाएँ, कोई इतना भारी थ्योरम है, इतनी कोई ये है, उसे हम लोग क्यों पढ़ाएँ। तो ये जो चीज़ें हैं ये एक कुतर्क है, जबकि होना ये चाहिए कि जो पुअर स्टेट्स हैं वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटी देनी चाहिए। जैसे कि बिहार, झारखंड, उड़ीसा, ये तीन स्टेट्स हैं, यहाँ पर से लेबर मज़दूर काफ़ी जाते हैं। अब तो बंगाल से भी जा रहे हैं, और बंगाल में भी क्या है कि north Bengal versus south Bengal का काफ़ी ज़्यादा आपको डेवलपमेंट में अंतर मिलेगा, क्योंकि बंगाली जो है वो आ, कहीं पर भी जा कर के बस जाते हैं। तो इसी कारण से नॉर्थ ईस्ट के लोग भी काफ़ी बंगालियों को हेट करते हैं, क्योंकि ये हर क्षेत्र में अपना दबदबा चाहते हैं। इसी कारण से त्रिपुरा में भी देखिए कि त्रिपुरा की जो लोकल कल्चर है वो ख़त्म हो गई और बंगाली कल्चर वहाँ पे धीरे धीरे ये हो रही है। इसी कारण से नॉर्थ ईस्ट के लोग जो है बंगालियों को ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, और इसी कारण से इनका बंगाल भी बट गया, क्योंकि ये जो है बंगाल को अच्छे तरीके से होल्ड नहीं कर पाए, इनकैपेबल लोग। तो यहाँ पे ये कहने का अर्थ है कि फिर भी बंगाल को आपने दिया, लेकिन बिहार, झारखंड, उड़ीसा को आपने बिल्कुल नहीं दिया। आप ये कर सकते थे कि पटना से दे देते, कैपिटल है और ऑलरेडी कनेक्टेड है पटना से। आ, ये रहा पटना, अरे यार पता नहीं क्या है, एक मिनट, पटना हम पहले मार्क कर लें। हाँ ये रहा पटना। पटना से आप भुवनेश्वर दे देते, तीनों स्टेट कनेक्ट हो जाता। या पटना से रांची दे देते ताकि बिहार झारखंड दोनों बोल पाएँ। रांची से भुवनेश्वर दे देते, पटना से भुवनेश्वर दे देते, ताकि जो पुअर स्टेट्स है इनका कुछ उद्धार हो पाए, इनका भी कुछ किया जा सके। फिर आप ये देखिए कि पंजाब को भी नहीं दिया गया है, तो पंजाब को क्यों नहीं दिया गया है, इसका भी कारण आप लोग जान सकते होंगे कि क्यों नहीं दिया गया है। तो पंजाब को नहीं मिलना, जो कि पंजाब तो वेल कनेक्टेड है। हरियाणा को नहीं मिलना, हरियाणा को नहीं मिलना समझ में आती है कि हरियाणा को क्यों नहीं मिला, क्योंकि हरियाणा में कहाँ देंगे, हरियाणा तो शॉर्टेस्ट रूट पे है। एक काम कर सकते थे कि अपना जो सिरसा है या फिर हिसार है, या फिर आप ये कहें कि अम्बाला से लेकर के सिरसा तक रूट बना देते या फिर हिसार बना देते रूट। मतलब कि साउथ वेस्ट राजस्थान को हरियाणा को नॉर्थ ईस्ट हरियाणा से कनेक्ट कर देते तो ये भी पूरे हरियाणा को लगभग कवर कर लेता। पंजाब को नहीं मिलना ये भी समझ में नहीं पड़े है, समझ से पड़े कि पंजाब को क्यों नहीं मिला मिला। पंजाब तो वेल कनेक्टेड है। तो पंजाब और बिहार, झारखंड, उड़ीसा, ये तीन स्टेट हैं जहाँ पे नहीं है। लेकिन एक चीज़ है इसमें भी अंतर कि पंजाब में क्या है कि वंदे भारत का स्टॉप है, जैसे लुधियाना में है, जो कटरा के लिए जो वंदे भारत जाती है, उसका लुधियाना में वंदे भारत का स्टॉप है। तो कहीं ना कहीं पंजाबी भी जो है दिल्ली वंदे भारत से जा सकता है, लुधियाना से वो कटरा जा सकता है। और लुधियाना से अगर वो दिल्ली आ गया वंदे भारत से तो फिर आ ही गया, फिर उसमें क्या टेंशन है। दूसरा जो पंजाब से जो वंदे भारत जाती है वो है अपना अम्बदौरा वाली, अम्बदौरा नई दिल्ली जो वंदे भारत है, ये भी पंजाब से होकर गुजरती है। तो पंजाब में ना होते हुए भी ऑलरेडी दो वंदे भारत है, हरियाणा में तो है ही दोनों वंदे भारत है। हरियाणा में तीन वंदे भारत हो गई, अजमेर दिल्ली कैंट वाली भी हो गई, गुजरने के मायने से अगर देखें। लेकिन बिहार, झारखंड, उड़ीसा में एक भी नहीं है। तो इसका जो भी कारण हो आप ये बताइए। बाकी मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन भी किया और इसके साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं। इस वीडियो का उद्देश्य मैंने पहले ही कह दिया था कि राजनीति या राजनीतिक पार्टियां से कोई भी लेना देना नहीं है। जो वर्तमान में राजनीति पार्ट, राजनीतिक पार्टी है देश में जो काम कर रही है, केंद्र में और राज्य में, दोनों बहुत अच्छा काम कर रही है। और पिछली के सरकारों से अभी के जो वर्तमान सरकार है केंद्र में, ये उससे काफ़ी अच्छा काम कर रही है और काफ़ी अच्छा काम किया भी जा सकता है। इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भागलपुर, जय प्रदेश। आंगी भाषा अंगिका भाषा जिंदाबाद।